अब लोग बनाएंगे बिल्कुल लेंग तरीके से सोया 65 और भी तरके डाल कर इसे बनाना बहुत ही असान है और खाने में बहुत ही स्वादिश लगती है एक बहुत ही अच्छा इवनी है स्नेक्स है तो फिर देर किस बात की चलिए चलते हैं कबता किरो सोई में और बनाना 100 ग्राम सोया चंक्स लिया है तीन हडा मिर्च को बारिक काट लिया है एक मुठी कड़ी पता को भी काट लिया है थोड़ा सा धनिया पता को काट लिया है थोड़ा सा अधरक और थोड़ा सा लसुन को इस दोनों को भी काट लिया है थोड़ा सा हींग है थोड़ा सा काली रा पाउडर है दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर है आधा चम्मच जीरा पाउडर है आधा चम्मच हल्दी पाउडर है चार चम्मच चावल काटा है दो चम्मच मैदा है अगर आपके पास चावल काटा नहीं हो तो कॉर्ण फ्लोड भी डाल सकती है दही है और अधरक लहसन का प करेंगे थोडा सा दभी मिला देंगे और इसको इसमें ऐसे मिक्स करतेंगे कि अब हुआ हाहा है आपि मेज शोया देंगे रिष्ट बाड़ने पंदरर मिन्यट के लिए इसमें छोड़नेगे, यह इसमें सोक हो जाए अब यह अच्छी तरह से सोख हो चुका है अब इसको extra soft बनाने के लिए इसको थोड़ी देर के लिए उबाल देंगे अच्छी तरह से खौल चुका है अब इसको strainer में छान लेंगे अब इसमें मिला देंगे फ़ुड़ा सा हींग लाल मिर्च पाउड़र जो मैंने सारे मसाले रखे उसको इसमें मिला देंगे दो चमच अदरक लख सन का प्केश्ट मिला देंगे दो चमच दही मिला देंगे जो चावल काटा है और मैदा है इसको इसमें मिला देंगे इसको इसे हाथ से मिला देंगे मीरने ठोलने के लिए फ Raven department छोड़ देंगे इस पर अच्छी तरह से कोटिंग हो गई है और तक जा चुका है अब इसको फ्राई करेंगे प्राई करने के लिए मैंने गैसपर कड़ाई में तEल को ढ़ंग कड़ा Systems अब तेल गर्म हो चुका है, अब इसको इसमें डालेंगे कुछ देर के लिए इसे नहीं छोड़ देंगे अब इसको पलट देंगे, कुछ देर और होगा अब अच्छी तरह से पक चुका है और इसको निकाल के इसमें रख देंगे ताकि एक्स्ट्रा तेल जो है सो निकल जाए इसको बनाने में छे मिनट का समय लगा है फिलेम को मैंने मेडियम रखा है इसमें हल्दी आप नहीं भी डाल सकते हैं अब यह भी अच्छी तरह से हो चुका है अब इसको निकाल लेंगे इसमें इसे करने से इसका एक्स्ट्रा तेल निकल जाता है अब इसको प्लेट में निकाल लेंगे इसी तरह मैंने साड़े स्वया चंक्स को फ्राई कर लिया है देखिए कितना क्रिस्पी बना है इसका आवाज आप सुन सकते हैं अब इसको तरका के लिए त्यार करेंगे इसके लिए मैंने कडाही को गैस पर चला दिया है अब इसमें एक चमचर काली राई डाल देंगे थोड़ा सा तेल डाल देंगे तेल ज्यादा नहीं टालेंगे क्योंकि पहले से भी उसमें तेल में ही फड़ाई हुआ है राई को चटकने का इंतिजार करेंगे हडा मिर्च डाल देंगे अब इसमें डाल देंगे सोया चंग अब इसमें धन्या पत्ता और कड़ी पत्ता दोनों को मिला देंगे अब इसको अच्छी तरह से चला देंगे थोरा सनिम्भू का रस मिला देंगे इसको चाहे तो आप इसकी फी कर सकते हैं अब यह तयार हो चुका है अब इसको सर्व करने के लिए तयार करेंगे गैस को बंद कर देंगे देखिए कितना अच्छा क्रिस्पी सोया सिख्रिफाई बन कर तयार है यह बहुत ही अच्छा इविनिंग स्नेक्स है इसे आप अवस्य बनाईए इसमें कढ़ी पता का बहुत ह अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो इसे कमेंट लाइक और शियर अवस्य करें साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए टेक क्यार थैंक्यू फोर वाचिंग मैं वीडि अगरे हैं उब्चिंघ कमें और छाव दो 실мотр हैंवस्य करेंग – तब कानथ वीडियो अरे खुह करें देंऊंगर प्ल разु़ू करेंट और हम टेस जटे हैंगले तो झाले चैनल च्तर वीडियों का वीडियो खुह और χावीं ओपकर हैंगले हैं वीडियो उत् thấyम्प झाल